नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे सेबी के नए सर्कुलर के बारे में। देखो, समय समय पर सेबी जो है सर्कुलर जारी करता रहता है और वो चीजें आपको पता होनी चाहिए। वो सर्कुलर डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप को इनडायरेक्ट रूप से आपको प्रभावित जरूर करता है। जैसा अभी कुछ दिन पहले टी वन का एक सर्कुलर सेबी ने निकाला था, वो मैंने बिल्कुल विस्तृत रूप से आपको WhatsApp कन्वर्सेशन और टेलीग्राम पे समझाया था। अब जो ये सर्कुलर आया है कल, इसका जो फर्स्ट पार्ट है ना दोस्तों, वो सेबी ने जुलाई में जारी किया था। उसमें कहा गया था कि म्यूचुअल फंड हाउस, ध्यान से सुनिएगा, जितने भी म्यूचुअल फंड हाउस हैं उनके अधिकारी और बड़े-बड़े कर्मचारी जो मोटी सैलरी पाते हो, उनको साहब अपनी सैलरी का 20% अपनी ही जो कंपनी है उसके म्यूचुअल फंड में निवेश करना है। जितने भी बड़े-बड़े कर्मचारी या अधिकारी थे जो भी म्यूचुअल फंड चलाते हैं, उनको साहब अपनी सैलरी का 20% उसी म्यूचुअल फंड में निवेश करना है जहां वो काम करते हैं। समझ गए? यानी कि ये सर्कुलर आया था जुलाई में। अब सरकार ने या सेबी ने जो नया सर्कुलर जारी करा है कल, उसमें क्या कहा गया है? उसमें कहा गया है जो कर्मचारी पहले वाले सर्कुलर के बाद आते हैं, यानी जूनियर कर्मचारी, जो जूनियर कर्मचारी हैं जो रह गए थे, जो अपनी 20% सैलरी का निवेशित नहीं कर रहे थे, जो रह गए थे इस दायरे से, फर्स्ट सर्कुलर के दायरे से, वो साहब अब अपनी सैलरी का 20% तक इस म्यूचुअल फंड में निवेश करेंगे जहां वो काम करते हैं। और ये योजना चरणबद्ध तरीके से दोस्तों लागू होगी। योजना 1 अक्टूबर 2022 से लागू होगी। शुरू में 10%, फिर साहब 1 अक्टूबर 2022 से 15% और साहब 1 अक्टूबर 23 तक ये आते आते यानी कि 20% हो जाएगा। यानी कि जो भी जूनियर कर्मचारी हैं, जो भी म्यूचुअल फंड हाउस में काम करते हैं, उन्हें अपनी सैलरी का बड़े-बड़े अधिकारियों के साथ 20% तक निवेश अपनी ही कंपनी के म्यूचुअल फंड में करना होगा। पहले ये तो साहब बड़े-बड़े अधिकारी लोग कर रहे थे, 20% अपनी सैलरी का अपने ही म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहे थे। अब साहब सेबी ने जूनियर कर्मचारी को भी इस दायरे में ला दिया है। देखो दोस्तों, जूनियर कर्मचारी की जो परिभाषा सेबी ने दी है वो ये दी है कि जिनकी उम्र कम है, 35 साल से कम है, कम है, या जो भी कोई हेड को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हो या किसी भी डिपार्टमेंट के वो हेड ना हो, जिनकी उम्र 35 साल से कम है, वो साहब इसके पात्र होंगे।
समझ गए? यानी कि कुल मिला के दोस्तों, पहले सरकार जो फर्स्ट जो सर्कुलर लाई थी जुलाई में, उसमें बड़े बड़े अधिकारी और कर्मचारी सम्मिलित किए गए थे जो मोटी सैलरी पा रहे थे। उनको कहा गया था कि आप अपनी 20 परसेंट सैलरी, यानी कि आप अपनी सैलरी का 20 परसेंट अपने ही म्यूचुअल फंड को बाय करने के लिए खर्च करोगे या स्पेंड करोगे या निवेश करोगे। अब इस दायरे में साहब ले आया वो सेबी जूनियर कर्मचारी को। इसका मकसद क्या है, आखिर ये जो सर्कुलर है इसका असर, इसका प्रभाव आप पर कैसे पड़ेगा? देखो दोस्तों, इसमें क्या होता है कि इसके दो फायदे हैं। पहली चीज आपको याद होगा, फ्रंटलाइन का जो एक म्यूचुअल फंड हाउस का फ्रॉड हुआ था छब्बीस हजार करोड़ के आसपास का, रातों रात कंपनी ने वो म्यूचुअल फंड बंद कर दिया था। इस तरह के फंड जो बंद ना हो, इस तरह की धोखाधड़ी ना हो, इसलिए सेबी का ये नियम फायदेमंद हो सकता है निवेशकों के लिए, आम निवेशकों नहीं, आम निवेशकों के लिए। कैसे? देखिए दोस्तों, अगर किसी भी म्यूचुअल फंड के अधिकारी या कर्मचारी अपनी ही कंपनी के म्यूचुअल फंड में निवेशित रहेंगे तो उस कंपनी के, अपनी कंपनी के म्यूचुअल फंड को वो ज़्यादा अच्छी तरह से हैंडल कर सकते हैं, अच्छी तरह से चला सकते हैं, उस स्कीम का साथ मेरे ख्याल से ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार कर सकते हैं, वहाँ से अच्छा रिटर्न प्राप्त वो कर सकते हैं। अब मान लिया आम निवेशकों का पैसा लगा हुआ है, कंपनी के बड़े-बड़े अधिकारी कर्मचारियों का पैसा वहाँ लगा हुआ नहीं हुआ, तो वो कौन इंटरेस्ट लेगा? वो लगा, वो सो सोचेंगे कि यार कंपनी पब्लिक का पैसा लगा हुआ है, छोड़ो मारो गोली। लेकिन ये जो सर्कुलर आया है ये बहुत फायदेमंद है आम निवेशकों के लिए। जो बड़े-बड़े अधिकारी, बड़े-बड़े कर्मचारी और अब तो जूनियर कर्मचारी अपने ही जहां वो काम करते हैं अपने ही फंड हाउस में अगर निवेश करेंगे, अपने ही फंड हाउस के शेयर्स को या कंपनी के म्यूचुअल फंड में निवेश करके कंपनी के शेयर्स को बाय करेंगे तो डेफिनेटली वो उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे और बंद होने का तो सवाल ही नहीं है। इसका दूसरा पहलू, दूसरा बेनिफिट यही है कि बाजार में लिक्विडिटी आती है। इस तरह के जो सर्कुलर आते हैं ना, इससे लिक्विडिटी भी आती है और इसके प्रभाव दूरगामी होते हैं। योजना तो बहुत दूर से लागू होती है। जैसे ये योजना है जो सर्कुलर आया है, इसके अनुसार जो जूनियर कर्मचारी हैं वो 1 अक्टूबर 2022 से 15% निवेश करेंगे, लेकिन जो उसका असर है ना वो आज दिखना शुरू हो जाएगा बाजार में। बाजार दूरगामी फ्यूचर को देख के ट्रेड करता है, उससे क्या होगा, लिक्विडिटी बढ़ेगी। भाई मेरी सैलरी का जो भी काम करते हैं, सपोज करो मैं म्यूचुअल फंड में काम करता हूं, अब मेरी सैलरी का इतना परसेंट हिस्सा अगर कटेगा तो वो क्या होगा, मार्केट में जाएगा, कंपनी के पास जाएगा, तो लिक्विडिटी बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी बाजार में। ये सब लिक्विडिटी को मेंटेन करने के लिए है, आम निवेशकों को फायदा करने के लिए है, जो भी सर्कुलर सेबी लाता है। तो मैंने कहा है जितने भी सर्कुलर सेबी लाए उसको ध्यान से पढ़ा करो। मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाना, बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये सर्कुलर हिंदी में आपको समझ में आ जाएगा।
कि पहले जो जुलाई में सर्कुलर आया था उसमें बड़े-बड़े अधिकारी सम्मिलित किए गए थे। अब जो कल सर्कुलर आया है इसमें साहब छोटे कर्मचारी जो म्यूचुअल फंड में काम करते हैं उनको सम्मिलित किया गया है, यानी कि उनकी सैलरी का भी कुछ हिस्सा अपने जहां वो काम करते हैं वहां निवेश जरूर करेंगे। ये चरणबद्ध तरीके से होगा, पहले मैं बता रहा हूं, पहले 10 फिर 15 फिर 20, यानी योजना 1 अक्टूबर 2022 से लागू होगी। 10% शुरू हो जाएगा अभी से, लेकिन 15% 1 अक्टूबर 2022 से होगी और 20% 1 अक्टूबर 2023 से होगी। यानी कि जो जूनियर कर्मचारी हैं वो भी साहब बड़े कर्मचारियों की तरह 20% अपनी सैलरी का निवेश करेंगे अपने ही म्यूचुअल फंड में। उनकी टेक होम होम जो सैलरी होती है दोस्तों उस पर तो असर नहीं होगा, लेकिन जो ये पैसा है उनका वो 3 साल के लिए लॉक जरूर हो जाएगा, यानी कि उनका निवेश 3 साल के लिए लॉक हो जाएगा। लॉक इन पीरियड इसमें 3 साल है, 3 साल के बाद ही वो उसमें से पैसा निकाल सकते हैं। तो ये एक छोटा सा अपडेट था, मुझे आपको आज देना था। आज्ञा दीजिए मुझे आज का वीडियो समाप्त करने की। इस अपडेट के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी और आप इससे कोई चीज़ समझ में ना आ रही हो, कुछ और अगर पूछना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे चले जाइए, सर्कुलर वहाँ बिल्कुल स्पष्ट रूप से लिखा हुआ खुला हुआ है। और फिर शाम को WhatsApp कन्वर्सेशन आपके लिए है। अभी कुछ दिन से WhatsApp कन्वर्सेशन बंद है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ सभी के आंसर देने की, चाहे वो वो, वो मेरे ख्याल से अपनी वॉइस के थ्रू दूँ या चाहे लिख के थ्रू। आप क्वेश्चन छोड़ दीजिए, मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो आज्ञा फाइनली आपसे आज्ञा चाहता हूं आज का वीडियो समाप्त करने की। मुलाकात होगी कल किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक कीजिए इंतज़ार। फाइनली आपसे नमस्कार।